हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम है रोबिन और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Robin Fashion Designer में। दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे व्यूवर्स के कमेंट हैं कि सर प्लीज़ हमें एक वीडियो बना के बताएँ हेल्दी साइज़ की महिलाएं के बारे में। जो हेल्दी साइज़ की जो लेडीज़ होती हैं उनके उनकी जो पैंट की फिटिंग उनसे नहीं बैठ पाती, तो किस तरह से हेल्दी साइज़ की जो लेडीज़ होती है उनकी Pant ki cutting करनी है। तो दोस्तों, आज की वीडियो का जो मेन मोटिव है वो वही है कि अगर किसी हेल्दी साइज़ की लेडीज़ की आपने Pant ki cutting करनी है तो किस तरह से करनी है ताकि उसको पैंट की फिटिंग बिल्कुल प्रॉपर आ सके। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको यही बताने का प्रयास करूँगा। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं, लेडीज़ Pant ki cutting किस तरह से होती है और पैंट की सिलाई किस तरह से होती है, इस सब्जेक्ट पे भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है और हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगी। और मैं इस वीडियो का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से देख सकते हो लेडीज़ पैंट की सिलाई किस तरह से हम करते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो, ये है पैंट का कपड़ा जो मैंने बिछा रखा है। ये मेरे पास जो कपड़ा है दोस्तों, ये सवा दो मीटर के करीब एक कपड़ा है और ये इसका सीधा वाला हिस्सा है और ये इसका उल्टा हिस्सा है। तो जब भी आपने Pant ki cutting करनी है तो जो सीधा वाला हिस्सा होता है उसको आपने अंदर की तरफ कर लेना है। जैसे कि इसको देखो मैं कर रहा हूँ, ये सीधा वाला हिस्सा है जिधर शाइनिंग है। तो आपने कभी भी कटिंग करनी है तो उल्टे कपड़े की तरफ से ही कटिंग करनी है। ये इसको मैंने डबल कर लिया है। ये उल्टा हिस्सा है इसका दिख रहा होगा आपको, कपड़े को मैंने उल्टा कर लिया है। अब दोस्तों उल्टा करने के बाद ये देखिए, आपको जो किनारे वाला हिस्सा दिख रहा होगा, इस वाले किनारे के हिस्से को आपको इस वाले किनारे के वाले हिस्से से मिला लेना है इस तरह से। तो दोस्तों आपको एक मार्क दिख रहा होगा, ये पैंट का मैंने मार्क कर रखा है। अब मैं आपको डिटेल से बताऊंगा किस तरह से Pant ki cutting होती है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूँ, ये जो पैंट की मैं कटिंग करने जा रहा हूँ, ये मैंने ऑलरेडी इस पर मार्क कर रखे हैं। ये मैंने मार्क किस तरीके से करें तो आप ध्यान से देखें। तो दोस्तों ये जो किनारे वाला हिस्सा होता है, ये देखिए, ये चारों हिस्से आपको अपनी तरफ रखने हैं। उसके बाद सबसे पहले एक निशान आपको नीचे लगाना है इस तरह से, जैसे कि इसमें एक मैंने निशान लगा रखा है ताकि जो छोटा बड़ा कपड़ा है इक्वल हो सके। उसके बाद दोस्तों आपको जो दो इंच एक्स्ट्रा लेना है इस जगह से, क्योंकि पैंट के नीचे दो इंच का कपड़ा फोल्ड होता है, इस तरह से दो इंच पर आपको एक निशान लगा लेना है, जैसे कि ये निशान मैंने लगा लिया है। अब फ्रेंड्स सबसे पहले आप इसके लेंगे लंबाई का नाप। पैंट की जो लंबाई है दोस्तों वो है अड़तीस, यानी थर्टी एट इंच इसकी पैंट की लंबाई है। तो जब भी आपने Pant ki cutting करनी है तो आपको एक इंच कम लेना है। इस जगह से देखिए दोस्तों, हमने जो लंबाई ली है वो ली है सैंतीस, ये देखिए, और सैंतीस इंच पर मैंने ये निशान लगाया हुआ है। ये एक इंच हम इसलिए कम लेते हैं क्योंकि दोस्तों इसमें जो ऊपर बेल्ट लगती है, बेल्ट हम लग, लग, लगाते हैं लगभग डेढ़ इंच या फिर सवा इंच की बेल्ट लगाते हैं। तो जब उसमें आधा इंच मार्जिन में चला जाता है तो बेल्ट लगाने के बाद इसकी जो पूरी लंबाई वो उसमें कवर हो जाती है। तो इसलिए आपको एक इंच कम लेना है। तो ये निशान लगाना है आपको सैंतीस इंच पर। आप किसी भी साइज़ की पैंट काटो तो उसमें एक इंच कम आगे से लेना है।
दोस्तों ये निशान लगाने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ इसका अगला प्रोसीजर क्या है। आपको सबसे पहले इस जगह से नाप लेना है, वो लेना है कमर का। दोस्तों इस पैंट की जो कमर है वो है बयालीस इंच। तो जब भी पैंट का आपने कमर का साइज़ निकालना है तो एक चीज़ याद रखनी है, इसमें देखिए जो आपको किनारा वाला हिस्सा दिख रहा होगा, ये किनारे ही है जिस तरफ, इस किनारे वाले हिस्से में आपको लगभग आधा इंच छोड़ लेना है। जैसे कि ये देखिए, ये मैं निशान लगा रहा हूँ, क्योंकि किनारे वाले हिस्से में खिंचाव होता है इसलिए हमें किनारे वाले हिस्से को निकाल लेना है बाहर की तरफ। जब भी नाप लेना है किनारे वाले हिस्से को छोड़ के ही लेना है। तो अब देखना इसकी जो कमर का नाप लूँगा दोस्तों मैं किस हिसाब से ले रहा हूँ। ये देखिए किनारे वाली जगह छोड़ दी मैंने और कमर है बयालीस, और बयालीस का जो चौथा हिस्सा होता है वो होता है दोस्तों साढ़े दस। तो ये देखिए ये साढ़े दस इंच पे मैं निशान लगाऊंगा। ये निशान है कमर का, साढ़े दस इसकी कमर है। इसमें आगे वाले पार्ट्स में दोस्तों प्लेट्स डलती हैं, तो प्लेट्स के लिए एक इंच मार्जिन ले लिया हमने। और जब इसमें सिलाई होगी दो पीछे वाले भाग से जुड़ेगा ये, उसके लिए दोनों तरफ आधा आधा इंच मार्जिन जाता है, तो एक इंच हमें जो लेना है वो मार्जिन के लिए लेना है। तो इस तरह से टोटल दोस्तों ये बन गया इस जगह तक साढ़े बारह इंच। ये देखिए ये साढ़े बारह बन गया। तो इस तरह से दोस्तों अब साढ़े बारह का जो आधा हिस्सा होता है वो होता है सवा छः। आपको सवा छः बीच में बिल्कुल एक सेंटर में निशान लगाना है और इस निशान से जो है एक सीधा निशान लगा लें। इस निशान पर लगेंगी दोस्तों प्लेट्स। ये मैंने प्लेट्स का निशान लगा दिया है। कमर का निकालने के बाद दोस्तों अब लेना है हमने इसका आसन, जिसे हम क्रोच एरिया बोलते हैं। क्रोच एरिया किस हिसाब से निकाला जाता है वो मैं आपको बताता हूँ। क्रोच एरिया के लिए दोस्तों जो ज़रूरी चीज़ है वो है इसका हिप्स का साइज़। किसी भी साइज़ की अगर आप पैंट काट रहे हो, पैंट या फिर प्लाजो, तो उसमें जो फार्मूला यूज़ होता है उसमें हिप्स का जो चौथा हिस्सा बनता है उसमें चौथा हिस्सा निकालने के बाद आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना पड़ता है। जैसे कि इसका जो हिप्स का साइज़ है वो है 44 यानी चौवालीस इंच हिप्स है। तो चौवालीस इंच का जो चौथा हिस्सा बनेगा दोस्तों वो बनेगा ग्यारह इंच। ये देखिए ये ग्यारह इंच पे एक मैंने निशान लगाया और इसके बाद जो मैंने एक्स्ट्रा लिया है वो लिया मैंने डेढ़ इंच। तो कुल मिला के दोस्तों ये बनता है इस जगह से, ये देखें लगभग तेरह इंच के करीब ये बन रहा है। अब आपको तेरह इंच पर एक निशान लगाना है इस तरीके से। तो इस तरीके से दोस्तों ये हमारा क्रोच एरिया निकल आएगा। किसी भी साइज़ के पैंट हो आपको इसी तरीके से क्रोच एरिया जिसे हम आसन बोलते हैं वो निकाल लेना है। तो दोस्तों कमर का नाप मैंने बता दिया है और आपको मैंने आसन निकालने का फार्मूला बता दिया है। अब हम नाप लेंगे इसके थाइस का, जिसको हम पट भी बोलते हैं। तो दोस्तों इसका जो थाइस का नाप है वो है काफ़ी हेल्दी लेडीज़ की Pant ki cutting करने जा रहा हूँ मैं, उनके जो थाइस का नाप है वो है बत्तीस यानी थर्टी टू इंच। तो उसके लिए दोस्तों वही फार्मूला, इधर से आपको आधा इंच निकाल लेना है, इधर किनारी है। तो बत्तीस का जो आधा होता है वो होता है सोलह। आपको सोलह इंच पे एक निशान लगाना है। ये देखिए ये निशान लगाया मैंने सोलह इंच पर।
फ्रेंड्स दिख रहा होगा आपको। इसके बाद जब भी आपने बॉटम निकालना है, बॉटम का फार्मूला ये है, कभी भी पैंट की आप कटिंग करनी है तो बॉटम आपको इस जगह से नहीं निकालना। जो भी थाइज का नाप हो, जैसे यहाँ से 16 इंच है तो 16 इंच आपको नीचे से लेना है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये 16 इंच पे मैं निशान लगाया एक मैंने। अब इसमें फार्मूला यूज़ ये होता है, जैसे ये 16 है तो 16 का आधा बनता है 8, यानी कि बिल्कुल सेंटर से आपको इसका बॉटम निकालना है। तो ये जो सेंटर पॉइंट दिख रहा है, अब इस सेंटर पॉइंट से आपको नापनी है इसकी बॉटम। इसकी जो मोरी है दोस्तों वो 14 इंच है, तो 14 इंच कैसे निकालेंगे, ये देखिए इस जगह 16 है, 16 का आधा 8 हो गया, और इस जगह से आपको लेनी है बॉटम, यानी कि साढ़े तीन इंच इधर से और साढ़े तीन इंच इधर से, टोटल ये बन गया 7 इंच। तो बिल्कुल सेंटर से इसका जो इस तरह से बॉटम आएगा तो उससे क्या पैंट को एक तरफ घूमेगी भी नहीं, और बिल्कुल यही इसका फार्मूला होता है इसका बॉटम निकालने का। तो दोस्तों इस तरह से एक निशान ये हो गया, एक ये हो गया। अब दोस्तों करना क्या होता है, इस निशान को और इस निशान को आपस में मिलाएं। ये जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, शेप पट्टी की मदद से आपको इन निशानों को डार्क कर लें। इस जगह हमारा बॉटम था, ये देखो कितना तिरछा जा रहा है ये इस तरह से, और इधर से जो आधा इंच वाला मार्जिन था उस पर आप इस तरह से मार्क कर लें। तो इस तरह से दोस्तों आपका एक पैंट का लुक नज़र आ रहा होगा। ये देखिए पैंट की जो प्रॉपर शेप है, नीचे से बॉटम कम और ऊपर से थाइस के अकॉर्डिंग इसकी पैंट की शेप बन रही है। अब फ्रेंड्स जो मेन चीज़ होती है ये वाली, इसका जो किस तरह से हमने निकालना होता है, जो आपने ये निशान लगाया था, ये देखें, ये जो टोटल आपका निशान था यहाँ से लेकर यहाँ तक साढ़े बारह, तो आपको साढ़े बारह इंच ही यहाँ से ले लेना है। ये देखिए बिल्कुल सीधा इसको लेना होता है और इस तरह से सीधा एक निशान लगा लें। अब फ्रेंड्स इस जगह से आपको देनी है गोलाई। ये जो गोलाई है आपको इसमें काफ़ी हद तक वैसे अंदाज़ा चलता है, बट इसमें मैं आपको बताता हूँ लगभग ये डेढ़ इंच का इसके अंदर डिस्टेंस होना ही चाहिए। ये देखिए मैंने डेढ़ इंच का इसके अंदर डिस्टेंस रखा है। तो दोस्तों इस तरह से ये देखिए आपको पूरा एक मार्क दिख रहा होगा किस हिसाब से मैंने हेल्थी साइज़ की जो पैंट है उसका जो फ्रंट वाला पार्ट है उसकी मैं कटिंग करने जा रहा हूँ। इसमें एक चीज़ और आपको मैं बता देता हूँ, ये जो कटिंग है ये वाली जो मैंने निशान लगाया था सीधी नहीं करनी, यहाँ से लेकर आपको इसको लगभग यहाँ से एक इंच कम कर लेना, इसको झुकाव देना है। वो इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि बॉडी स्ट्रक्चर के हिसाब से अगर हम इसको सीधा रखेंगे तो पैंट का जो क्रोच एरिया भी खिंचता है। इस सब्जेक्ट पे भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है कि पैंट का क्रोच एरिया क्यों खिंचता है, तो दोस्तों वो भी इस वीडियो में आपको मिल जाएगा, लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो इस जगह से आपको एक इंच कम कर लेना है, जैसे कि ये देखिए इसमें मैं आपको निशान लगा कर दिखाता हूँ, यहाँ से सीधा लेना है और इधर से इसको हल्का सा झुकाव देते हुए एक इंच के करीब कटिंग कर लेनी है। तो दोस्तों इस तरह से ये मैंने निशान लगा लिए हैं। अब मैं आपको बताऊंगा किस तरह से इसकी कटिंग करनी है। तो ये टोटल चार पल्ले हैं, आपको दिखाता हूँ मैं, एक दो तीन चार। बट जब हमने कटिंग करनी है, कटिंग केवल हमने दो पार्ट्स की करनी है, यानी कि फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करनी है, क्योंकि अभी जो मैंने मार्क करा है सिर्फ फ्रंट वाले पार्ट पर ही करा है। तो दोस्तों किस तरह से कटिंग करनी है आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप सीधा कटिंग करें नीचे से।
ये देखिए नीचे वाला पार्ट मैंने कटिंग कर लिया है। अब इसके बाद दोस्तों ये जो निशान है, इस निशान के अकॉर्डिंग हमने कटिंग करनी है। देखें ये जो है एक दो तीन और चार, चार पल्ले हैं, चारों की कटिंग आपको इस तरह से कर लेनी है। देखें इस चीज़ का दोस्तों याद रखना है, जब भी आपने कटिंग करनी है, जो ये वाला पार्ट मैंने अभी काटा है, इस पार्ट से आपको चारों पार्ट एक साथ काटने हैं, उस तरफ से नहीं काटने। उसके पीछे रीज़न क्या है अभी मैं आपको पूरी कटिंग करके दिखाता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। दोस्तों चारों पल्ले मैंने काट लिए थे। अब ये देखिए केवल ऊपर वाले दो पार्ट्स उठा रहा हूँ मैं, देखिए सिर्फ ये ऊपर के दो पार्ट्स हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप, आप देखें मैंने सिर्फ आगे वाला पार्ट की तो पूरी कटिंग कर ली है और पीछे वाले पार्ट की जो कटिंग करी है मैंने सिर्फ इस हिस्से से करी है। अब करना क्या है दोस्तों, इस कपड़े को आप इस इसी तरह से बिछा रहने दें। अब इसमें जो फार्मूला यूज़ करना है बैक की कटिंग के लिए वो क्या करना है वो आपको मैं बताता हूँ। फ्रेंड्स ये जो नाप है ये फिक्स बॉडी का नाप था, उस हिसाब से मैंने इसकी कटिंग करी है। इसका जो थाइस का नाप था बत्तीस, तो ये देखिए ये बत्तीस इंच है टोटल, यानी सोलह दूनी बत्तीस। और कमर थी जो, ओ सॉरी, इसका जो बॉटम था वो था चौदह इंच, तो ये देखिए सात दूनी चौदह। अब आपके माइंड में एक डाउट आ रहा होगा, ये तो बिल्कुल फिक्स नाप से कटिंग कर ली है तो इसमें मार्जिन वगैरह कुछ छोड़ा नहीं है, तो टाइट हो जाएगी जब ये दोनों तरफ सिलाई लगेगी। तो दोस्तों बस इसमें जो फार्मूला यूज़ होता है बैक की तरफ, वो उसमें हम एक्स्ट्रा लूजिंग देते हैं। उसके लिए करना कुछ नहीं है आपको, ये जो निशान है इस निशान को सीधा ले जाएँ और इस निशान को सीधा ले जाएँ। दो इंच आपको इधर से एक्स्ट्रा लेना है और दो इंच आपको इधर से एक्स्ट्रा लेना है और इन दोनों ही निशानों को आपस में मिला लें। ये देखिए दोस्तों, तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि जो मैंने मार्जिन नहीं लिया था, मार्जिन हमेशा पैंट की जब भी कटिंग होती है बैक साइड में ही लिया जाता है, फ्रंट में मार्जिन नहीं लिया जाता, क्योंकि बैक साइड थोड़ा हैवी होता है और सारा का सारा मार्जिन उसमें कवर भी हो जाता है और पैंट की जो फिटिंग है बिल्कुल प्रॉपर बैठती है। तो दोस्तों इस जगह से आपको दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अब सेम प्रोसीजर इधर होगा। अब ये जो कटिंग करी थी मैंने दोस्तों, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। ये जो निशान आपको दिख रहा होगा, इस निशान से आपको इसको उठा लेना है और इस जगह से आपको लगभग तीन इंच, ये देखिए ये तीन इंच मैंने इधर से बड़ा कर लिया है और इसको इससे मिला लेना है। इस तरह से ये आपको मैं निशान दिखाता हूँ।
अब आपके दिमाग में ये बात आ रही होगी इधर से तीन इंच बड़ा क्यों लिया है, तो दोस्तों इसके पीछे कारण यही है, जब भी आप Pant ki cutting करो, पैंट का, पैंट का जो हेल्थ के अकॉर्डिंग ही ये जो कटिंग की जाती है। अगर किसी हेल्दी लेडीज़ की आप कटिंग कर रहे हो तो इस जगह से आपको तीन इंच बड़ा करना है। अगर थोड़ी मीडियम साइज़ की कटिंग कर रहे हो तो इधर से आप दो इंच बड़ा करें, और, और थोड़ी स्लिम ट्रिम लेडीज़ की कटिंग कर रहे हो तो आप इधर से डेढ़ इंच बड़ा करना है। बट एक चीज़ याद रखनी है आपको, पीछे वाला हिस्सा है ये बड़ा ही कटता है, क्योंकि दोस्तों यही इसका फार्मूला है Pant ki cutting का। अगर इसको मैं सीधा कटिंग कर दूंगा इस तरीके से तो पैंट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी, इसमें आसन में खिंचाव आएगा, पैंट का जो साइड की सिलाई है वो आगे की तरफ आएगी। तो इसलिए जब भी पैंट की आपने कटिंग करनी है तो इस सिलाई को तिरछा लेना है, यानी कि पैंट का जो बैक वाला साइड है आपको सीधा नहीं लेना, इस तरह से इसको घुमाव देना है। इसके बाद दोस्तों आपको इधर से लगभग दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। ये देखिए, ये दो इंच का जो निशान है आपको इधर भी लगा लें। अब इन निशानों को आप आपस में मिलाएं इस तरीके से, और इस निशान को आपस में मिला लें। अब फ्रेंड्स ये जो कटिंग है इस निशान के अकॉर्डिंग आएगी और इसमें भी आपको उसी तरीके से हल्का हल्का सा घुमाव देना है और इसमें मिला लेना है। तो कुल मिला के जो फार्मूला ये है कि दो इंच आपको इधर से बड़ा लेना है, दो इंच इधर से लेना है, दो इंच इधर से, सब जगह से दो दो इंच बड़ा लेना है। और बस जो बैक का जो पोर्शन होता है उसमें आपको अगर हेल्दी लेडीज़ की कटिंग आप कर रहे हो तो इधर से आप तीन इंच तक बड़ा कर सकते हो, अगर मीडियम साइज़ की कटिंग कर रहे हो तो ढाई, और किसी सिम लेडीज़ की कटिंग कर रहे हो तो आप इसमें डेढ़ इंच इधर से बड़ा करें। तो फ्रेंड्स ये तो था फार्मूला इस Pant ki cutting का, हेल्दी साइज़ की Pant ki cutting का। अब फ्रेंड्स इसकी मैं कटिंग किस तरह से करता हूँ आप देखें। तो फ्रेंड्स ये तो थी हमारी पैंट जो कट चुकी है और हमारे पास ये इतना सारा जो फैब्रिक बचा है, इस फैब्रिक में से हमारी पॉकेट और जो बेल्ट में कपड़ा यूज़ होगा वो आसानी से लग जाएगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि जो मैंने आपको आज की वीडियो में फार्मूला बताया है आपको काफ़ी हद तक समझ आ गया होगा। अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा आपके सभी कमेंट्स का जवाब देने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.